हेलो गाइस, स्टार्ट करते हैं generalscience के टॉप 25 क्वेश्चंस जो बार बार कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। सो गाइस, जल्दी से जल्दी शेयर कीजिए और जिसने भी अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। फर्स्ट क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। भारत का ब्रदर्स मैन किन्हें कहा जाता है? क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, भारत का ब्रदर्स मैन किन्हें कहा जाता है? Option A Homi Jehangir Bhabha, option B Birbal Sahni, option C doctor Salim Ali, option D Meghnad Saha. Bharat का ब्रदर्स मैन किन्हें कहा जाता है? करेक्ट आंसर होगा option C doctor Salim Ali. Doctor Salim Ali को भारत का ब्रदर्स मैन कहा जाता है। अनुवांशिकी कोड की खोज किसने की? अनुवांशिकी कोड की खोज किसने की? Option A Subrahmanyan Chandrasekhar, option B doctor Salim Ali, option C C V Raman, option D Hargobind Khorana. अनुवांशिकी कोड की खोज किसने की? करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी हरिगोविंद खुराना। अनुवांशिकी कोड की खोज डॉक्टर हरिगोविंद खुराना जी ने की थी। ऑप्शन डी करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, टेलीस्कोप का निर्माण किसने किया था? टेलीस्कोप का निर्माण किसने किया था? ऑप्शन ए न्यूटन ने, ऑप्शन बी चार्ल्स डार्विन ने, ऑप्शन सी ग्रेगरी मेंडल ने, ऑप्शन डी गैलीलियो ने। गैलीली टेलीस्कोप की खोज किसने की थी? गैलीलियो ने। ऑप्शन डी करेक्ट आंसर होगा। टेलीस्कोप का निर्माण गैलीलियो ने किया था। क्वेश्चन नंबर फोर, लाइसोसोम की खोज किसने की थी? लाइसोसोम की खोज किसने की थी? Option A William Harvey, option B C D Dube, option C John Dalton, option D Gregor Mendel.
करेक्ट आंसर होगा option B C D Dube. Lysosome की खोज सी डी दुबे ने की थी। ऑप्शन बी करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्राकृतिक चयन का सिद्धांत किसने दिया था? प्राकृतिक चयन का सिद्धांत किसने दिया था? Option A Darwin, option B Lamarck, option C de Vries, option D Mendel. प्राकृतिक चयन का सिद्धांत किसने दिया था? करेक्ट आंसर होगा option A Darwin. Natural selection सिद्धांत की खोज डार्विन ने की थी। प्राकृतिक चयन का सिद्धांत डार्विन ने दिया था। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर होगा। लाइकेन की खोज किस वैज्ञानिक ने की थी? लाइकेन की खोज किस वैज्ञानिक ने की थी? Option A Alexander Fleming, option B Robert Gauss, option C Purkinje, option D Tulasne. Lichen की खोज किस वैज्ञानिक ने की थी? करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी तुलानसे। लाइकेन की खोज तुलानसे ने की थी। क्वेश्चन नंबर सेवन, सर्वप्रथम जीवाणु का पता किसने लगाया था? Option A Louis Pasteur, option B Leeuwenhoek, option C Edward Jenner, option D John Salk. सर्वप्रथम जीवाणु का पता किसने लगाया था? करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी ल्यूवेनहॉक। सर्वप्रथम जीवाणु का पता ल्यूवेनहॉक ने लगाया था। ऑप्शन बी करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, पेनिसिलिन की खोज किसने की थी? Option A Alexander Fleming, option B Alexander Graham Bell, option C Edward Jenner, option D Louis Pasteur. Penicillin की खोज किसने की थी? पेनिसिलिन की खोज अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने की थी। करेक्ट आंसर होगा option A Alexander Fleming. Penicillin की खोज अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने की थी।
नेक्स्ट क्वेश्चन, कोशिका शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? कोशिका शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? Option A Robert Hooke, option B Charles Darwin, option C Edward Jenner, option D Robert Brown. कोशिका शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किया था रॉबर्ट हुक ने। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर होगा रॉबर्ट हुक। कोशिका शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग रॉबर्ट हुक ने किया था। क्वेश्चन नंबर टेन, इंसुलिन की खोज किसने की थी? इंसुलिन की खोज किसने की थी? ऑप्शन ए वॉटसन एवं क्रिक, ऑप्शन बी वेंटिंग एवं Best, option C Robert Brown, option D Robert Hooke. Insulin की खोज किसने की थी? करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी वेंटिंग एवं बेस्ट ने। इंसुलिन की खोज वेंटिंग एंड एवं बेस्ट ने की थी। ऑप्शन बी करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर इलेवन, गामा किरण की खोज किसने की थी? गामा किरण की खोज किसने की थी? Option A Lockyer, option B Rutherford, option C Goldstein, option D Paul Villard. Gamma किरण की खोज किसने की थी? करेक्ट आंसर होगा option D Paul Villard. Gamma किरण की खोज पॉल विलार्ड ने की थी। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, रेबीज के टीके की खोज किसने की थी? Option A Edward Jenner, option B Louis Pasteur, option C Alexander, option D Goldstein. Rabies के टीके की खोज किसने की थी? रेबीज के टीके की खोज लुईस पाश्चर ने की थी। रेबीज के टीके की खोज किसने की थी? लुईस पाश्चर ने। ऑप्शन बी करेक्ट आंसर होगा Louis Pasteur.
प्राकृतिक वर्ण नेचुरल सिलेक्शन का नियम किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया? प्राकृतिक चयन नेचुरल सिलेक्शन का नियम किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया? Option A Albert Einstein, option B Rutherford, option C Charles Darwin, option D Robert Hooke. प्राकृतिक वर्ण नेचुरल सिलेक्शन का नियम किसने प्रति, किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया? करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी चार्ल्स डार्विन। प्राकृतिक वर्ण नेचुरल सिलेक्शन का नियम किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया? चार्ल्स डार्विन के द्वारा। ऑप्शन सी करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, ऑक्सीजन की खोज किसने की थी? ऑक्सीजन की खोज किसने की थी? Option A Rutherford, option B Henry Cavendish, option C Alfred Nobel, option D Scheele और प्रिस्टले। रदरफोर्ड ने, हेनरी कैवेंडिश ने, अल्फ्रेड नोबेल नोबेल ने या सीले और प्रिस्टले ने? करेक्ट आंसर होगा option C, option D Scheele और प्रिस्टले। सिले और प्रिस्टले ने ऑक्सीजन की खोज की थी। ऑप्शन डी करेक्ट आंसर होगा। गुरुत्वाकर्षण नियमों के आविष्कार आविष्कारक कौन है? गुरुत्वाकर्षण नियमों के आविष्कारक कौन है? Option A Edison, option B Newton, option C Faraday, option D Galileo. गुरुत्वाकर्षण नियमों के आविष्कारक कौन है? करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी न्यूटन। गुरुत्वाकर्षण नियमों के आविष्कार किसने किए थे? न्यूटन ने। ऑप्शन बी करेक्ट आंसर होगा। Question number sixteen, Vikram Sarabhai space centre कहाँ स्थित है? विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर कहाँ स्थित है? Option A Thiruvananthapuram, option B Lucknow, option C Bengaluru, option D Ahmedabad. Correct answer होगा option A Thiruvananthapuram. Vikram Sarabhai space centre Thiruvananthapuram में स्थित है।
कवकों का अध्ययन क्या कहलाता है? कवकों का अध्ययन क्या कहलाता है? Option A mycology, option B entomology, option C nephrology, option D genetics. कवकों का अध्ययन क्या कहलाता है? कवकों का अध्ययन क्या कहलाता है? करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए माइकोलॉजी। कवकों का अध्ययन माइकोलॉजी कहलाता है। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर होगा। सिक्कों का अध्ययन कहलाता है। सिक्कों का अध्ययन कहलाता है। Option A entomology, option B acoustics, option C astronomy, option D numismatic. सिक्कों का अध्ययन कहलाता है। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी न्यूमिस्मेटिक। सिक्कों का अध्ययन न्यूमिस्मेटिक कहलाता है। ऑप्शन डी करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, सेलुलर और मोलिकुलर जीव विज्ञान केंद्र कहाँ स्थित है? सेलुलर और मोलिकुलर जीव विज्ञान केंद्र कहाँ स्थित है? Option A Hyderabad, option B Bengaluru, option C Trivandrum, option D Kolkata. Cellular और मोलिकुलर जीव विज्ञान केंद्र हैदराबाद में उपस्थित है, स्थित है। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर होगा। सेलुलर और मोलिकुलर जीव विज्ञान केंद्र हैदराबाद में स्थित है। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर होगा। Next question, centre for DNA fingerprint and diagnostic अवस्थित है। Centre for DNA fingerprint and diagnostic अवस्थित है। Option A Kolkata, option B New Delhi, option C Ahmedabad, option D Hyderabad. Correct answer होगा option D Hyderabad. Correct answer होगा option D Hyderabad. Centre for DNA फिंगरप्रिंट एंड डायग्नोस्टिक अवस्थित है हैदराबाद में। ऑप्शन डी करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, आधुनिक वर्गीकरण का पिता किसे कहा जाता है? आधुनिक वर्गीकरण का पिता किसे कहा जाता है? ऑप्शन ए लैमार्क को, ऑप्शन बी अरस्तु को, ऑप्शन सी डार्विन को, ऑप्शन डी लीनियस को। आधुनिक वर्गीकरण का पिता किसे कहा जाता है? करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी लीनियस को। आधुनिक वर्गीकरण का पिता लीनियस को कहा जाता है। कोशिका का अध्ययन कहलाता है। कोशिका का अध्ययन कहलाता है। Option A pomology, option B fungology, option C cytology, option D anthropology. कोशिका का अध्ययन कहलाता है। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी साइटोलॉजी। कोशिका का अध्ययन साइटोलॉजी कहलाता है। कोशिका सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? कोशिका सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? ऑप्शन ए वॉटसन एवं क्रिक, ऑप्शन बी स्लाइडेन एवं श्वान, ऑप्शन सी बेंटिक एवं बेस्ट, ऑप्शन डी आस्पडीन एवं प्रीस्टले। कोशिका सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? स्लाइडेन एवं श्वान ने। ऑप्शन बी करेक्ट आंसर होगा। कोशिका सिद्धांत का प्रतिपादन स्लाइडेन एवं श्वान ने किया था। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, शैवालों का अध्ययन कहलाता है। शैवालों का अध्ययन कहलाता है। Option A phycology, option B dermatology, option C nephrology, option D chromatology. शैवालों का अध्ययन कहलाता है। करेक्ट आंसर होगा फाइकोलॉजी। शैवालों का अध्ययन फाइकोलॉजी कहलाता है। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर होगा। Question number twenty five, national chemical laboratory कहाँ स्थित है? नेशनल केमिकल लेबोरेटरी कहाँ स्थित है? Option A Dehradun, option B Pune, option C Nashik, option D Lucknow.
National chemical laboratory कहाँ स्थित है? Option B Pune. Correct answer होगा option B national chemical laboratory Pune में स्थित है। Thank you so much guys for watching. Please like, share and subscribe.